उफ, दिस माहौल भाई, this was something to witness. कुछ अलग ही था और इसका असर सिर्फ जनता पे नहीं, उन ग्यारह खिलाड़ियों पर भी था। वरना शूट वाली जर्सी तो नहीं पहन के आते कोहली भैया, बट एक बार वो जर्सी ठीक हुई भाई साहब,
इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी।
फिर से आराम से बैठ जाओ फुल स्क्रीन करके, बहुत कुछ आज तो डिस्कस करने के लिए, क्योंकि एक सौ पचपन पे दो से एक सौ इक्यानवे ऑल आउट सिर्फ दस ओवर में। और इसी के चलते हम पहुंच गए हैं जहां हम बिलोंग करते हैं, टॉप ऑफ the table. बस वो साउथ अफ्रीका की ना थोड़ी सी नेट रन रेट ज्यादा है। रोहित भाई वो आप बांग्लादेश के अगेंस्ट देख लेना। एक तो ना इतना कॉन्फिडेंस मुझे ला कर दो भाई, मेरी वीडियोस जल्दी रिकॉर्ड हो जाएंगी। बाबर भाई कहां से लाते हो इतना, क्योंकि मैच से पहले कुछ बातें कही गई थी
स्टेडियम में मिलेंगे सबको, सबके मैं सवाल का जवाब दूंगा, जिसको जो चाहिए होगा। मैं।
और मैच के बाद कुछ ये हाल था।
कि सर अभी हम कुछ नहीं बता सकते आपको, हम डिस्कशन में अभी हैं।
देखो लंबी बैटिंग लाइनअप होना, टेल एंडर्स बैटिंग करे अच्छी बात है, क्योंकि उससे हर बल्लेबाज को होता है कि हाँ अगला आने वाला मारेगा। लेकिन पाकिस्तान वालों ने तो इसको कल लिटरली ले लिया कि जो आगे आएगा वही मारेगा, तो किसी ने नहीं मारे। जितनी जल्दी कोहली भाई को थी अपनी बैटिंग आने की, उतनी ही जल्दी लगता है पाकिस्तान को भी थी। पर देखो यार, पाकिस्तान को कोई ब्लेम नहीं करेगा, हमारा बॉलिंग अटैक ही इतना तगड़ा है, प्लस प्रोएक्टिव कप्तान, प्लस इसमें सवा लाख ऑडियंस जो वहां बैठी थी वो भी जोड़ दो। हाँ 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 शार्दुल भाई आप भी विकेट तो एक भी नहीं ली।
मैं आ जाऊं क्या अपनी पर?
आ, आ कुछ नहीं, बल्कि शॉकिंग तो यह है कि एक सौ पचपन पे दो ही कैसे थे। वो तो शुक्र है अहमदाबाद की पिच की, जब तक वो जगी हुई थी तब तक पाकिस्तान की पारी चल रही थी। जैसे ही वो सोई ना तो बॉल उठ पाई ना पाकिस्तान की पारी। यार टॉस जीत के एक बार तो लगा कि बैटिंग कर लेते, क्योंकि प्रेशर हर एक बॉलर पे दिख रहा था, एक्सेप्ट हमारे bumrah भैया। पोस्ट मैच इंटरव्यू के अंदर हार्दिक से पूछा भी कि भाई एक सौ पचपन पे ऐसा क्या देख लिया कि ऑस्ट्रेलिया के अलावा छत्तीस पे इतना बुरा कोलैप्स आज तक नहीं देखा हमने। और तब पता पड़ा कि इन सब के पीछे bumrah भैया थे, जिन्होंने एक ही स्पेल में जान लिया लाइन और लेंथ क्या होनी चाहिए।
कंट्रोल में फेंको, हाँ लेंथ ले आओ, यहाँ यहाँ लाओ, यहाँ। हाँ।
और जैसे ही हमारे कमेंटेटर्स ने ये सुना, बोले ले जाओ प्लेयर ऑफ the match ले जाओ। और सिर्फ bumrah ही नहीं, पूरा टीम एफर्ट दिखा है। विराट रोहित हार्दिक के बीच में वो डिस्कशंस होना, siraj को इतनी पिटाई पड़ने के बाद भी चौथे ओवर के लिए वापस लाना, और उस ओवर की शुरुआत से पहले कोहली का siraj के पास जाके थोड़ा सा लाइन के बारे में बताना, और उसी ओवर में विकेट, और वो भी किसकी, शफीक की, जो अच्छा लग रहा था, जो सेट लग रहा था। और ये तो एक इंस्टेंस है पूरे मैच में, हाँ पिछले कई मैचेस में जो नया टेम्पलेट अपनाया इंडिया ने खेलने का, और उसी की वजह से उम्मीद जो जग रही है कि भाई वो जो हमें चाहिए उसके आने के तो फुल चांसेस है। बट कोहली भाई ने नवीन को भले ही माफ कर दिया हो, लेकिन रॉफ को नहीं।
बट किस्मत का खेल देखो, कर्म करे रॉफ ने, भुगते बेचारे रिजवान ने।
मुझे क्यों तोड़ा?
बट देखो दिल के बुरे नहीं है कोहली भैया, अरे इसकी बात नहीं कर रहा। मैच के तुरंत ही बाद बाबर के पास गए, अपनी जर्सी उसको गिफ्ट करी, बोला तू ले, तू खेल, तू प्रैक्टिस कर इसमें, इससे तेरे शॉट्स और पैर दोनों चलेंगे। इंडिया की इस जीत से अफगानिस्तान का टोर बढ़ गया है, क्योंकि पहले तो सारे गए थे, लेकिन एटलीस्ट वो लोग एक इज्जतदार स्कोर तक तो पहुंचे।
झुक के रहना पड़ेगा मेरे आगे, क्योंकि मैं अपने में खुद हीरो हूँ।
इंडिया के साथ साथ एक राइवलरी हार्दिक के साथ भी चल रही है पाकिस्तान की। जब भी मैच होता है स्टेडियम से बाहर करके आते हैं। कल तो स्टेडियम में ही करते पकड़े गए और फिर ये भी ले गए दो विकेट। लेकिन लास्ट टाइम जब मिले थे हम पाकिस्तान से दो हज़ार ग्यारह में, तब भी पांच बॉलर्स ने दो विकेट लिए थे, अब भी पांच बॉलर्स ने दो विकेट लिए हैं। तब भी हम पाकिस्तान से जीते थे, अब भी हम पाकिस्तान से जीते हैं। दो हज़ार ग्यारह में कप उठाया था, तो दो हज़ार तेईस की क्रोनोलॉजी
हाँ, इसका मतलब है आ, आ, आ।
फील्ड पर तो बॉलर्स दो ही रहे थे, वहां कमेंट्री बॉक्स में रवि शास्त्री भी नहीं रुक रहे।
मारो हमको, मारो हमको, जिंदा मत छोड़ो सालो।
पाकिस्तान को लगा होगा तिरासी में भी कप्तान ने पेप टॉक दी थी, एक सौ तिरासी डिफेंड कर लिए थे, हमारे तो उल्टे सात रन ज्यादा है। बट क्या है ना, रोहित भैया ने अफगानियों को फिर भी दो ओवर दे दिए थे, बट शाहीन की तो पहली बॉल से परेड लगा दी। बट भाई रोहित तो एक तरफ, Gill returning from dengue, platelets कम हो गई थी भाई, लेकिन इतनी थी कि पाकिस्तान को पेल दे। Left right fine leg cover drive, Shaheen ने कसम से उस मच्छर को इतनी गालियां दी होंगी ना।
लो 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 लो, सुना क्या? ये भी मेरी गलती है।
नहीं भाई मेरी गलती है।
नहीं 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 मेरी गलती है।
नहीं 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 मेरी गलती।
नहीं बाबा नहीं।
But Shaheen eventually got the prince only to find out the king is about to enter. Match का एक वो पिक्चर परफेक्ट मोमेंट था, मतलब फ्रेम करा के रख लो इतना परफेक्ट, जब शाहीन का ओवर ठीक ठाक जा रहा था और फिर निकली कोहली भैया की आय हाय वो क्लासिक कवर ड्राइव, और वही खत्म नहीं हुआ। रोहित भाई बोले ये तो अपन को भी करने का है। अफरीदी के वापस आते ही रोहित पुल मोमेंट तो तब बना जब रॉफ के पहले ही ओवर में मिड ऑन पे शॉट मार के रोहित भैया तो भाग गए, लेकिन कोहली ने वो कॉल नहीं देखी। जब देखी इतना देख लिया था कि यहां से रोहित वापस नहीं जा सकता। टुक the call, भले ही रिस्की थी लेकिन विकेट की बाजी लगाकर भाग गए। और यहाँ हम इंडियंस रोहित कोहली रोहित कोहली करते रहते हैं, क्योंकि वो चाहते तो रोहित को वापस भेज सकते थे, लेकिन खुद भागे, और अगर वो डायरेक्ट हिट होती तो आउट थे वो। और फिर नेक्स्ट बॉल पे आया रोहित भैया का thank you. तुम्हें क्या लग रहा है कि कोहली को हसन अली ने आउट किया है? है? ये तो रोहित विराट की पार्टनरशिप हॉटस्टार के सर्वर्स अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे, इसलिए जाना पड़ा कोहली को वापस। वरना आज तक देखा है क्या तुमने bumrah के अलावा किसी और को कोहली पुल शॉट मार दे? और कोहली भैया एक बात हार्ट टू हार्ट कर ले जरा, ये कवर अपन कवर ड्राइव पे ही रहते हैं ना, ये पुल शॉट रोहित भैया को रहने देते हैं। इससे क्या है ना, टीम में भी यूनिकनेस बनी रहेगी और आउट होने के भी चांसेस थोड़े से कम हो जाएंगे। बट ब्रॉडकास्टर्स की ना इंडियन बैट्समैन से बड़ी कंप्लेंट आई, वो बेचारे एक रिप्ले बनाते, रोहित भैया इतनी देर में एक और छक्का मार देते भाई। लेकिन कुछ भी कहो, रोहित भैया के छक्के ना अलग जाकर लगते हैं दिल पे। मैं पिछले ही वीडियो में बोल रहा था वार्नर बोल्ट स्टार्क होंगे भाई वर्ल्ड कप में, बट हमारे रोहित भाई के आगे
थप्पड़ मार के टट्टी निकाल दूंगा।
कल एक शायद सुपड़ा शॉट ही रह गया था जो HITMAN ने नहीं खेला, वरना कवर्स पे छक्का, डाउन the ground छक्का और पुल पे तो गिनना ही छोड़ दो। अब इतनी ताबड़तोड़ इनिंग्स आई है और रिकॉर्ड्स ना टूटे, ये तो वही बात हो गई कि गली में क्रिकेट खेल रहे हैं और सारी विंडोज सलामत है। रोहित भाई का एक ही उसूल है, छक्के इतने और ऐसे मारो कि अंपायर तक आके पूछे भाई इतने कैसे मार लेते हो। जो बात bumrah एक ही स्पेल में समझ गया उसको शाहीन को पूरा मैच लग गया समझने के लिए। अब रोहित के आउट होने के बाद एक सौ सत्तावन पे थ्री हुए हम भी थे, लेकिन हम तो तैयार हैं टेन फॉर थ्री के लिए। ये तो फिर भी बहुत अच्छी सिचुएशन है। यहाँ से चाहिए ही चौंतीस रन, बट इसके लिए भी फिर लिए हमने नौ ओवर। बट अब क्योंकि समझ गए थे स्लोअर ही डालनी है सामने वाले, मुश्किल होगी, सिंगल डबल लिए टारगेट तक पहुंचे, चौका मारा, करी अपनी पचास पूरी और हमारा आठ का वेट खत्म। तीन मैचेस ऑलरेडी हो चुके हैं, बचे हुए छह आठ में ना तो तुम स्टेडियम जाने वाले हो या फिर कोई फैन पार्क में भी जाने का प्लान नहीं है। तो डिस्क्रिप्शन में तुम्हारे लिए इंस्टाग्राम के ग्रुप का लिंक दे रखा है और वो और कोई नहीं अपनी पनी आर्मी का ही ग्रुप है। कोई मेंबरशिप नहीं है, कोई ज्वाइनिंग फीस नहीं है। क्लिक करो, डायरेक्ट ग्रुप में ज्वाइन करो। ग्रुप में नहीं ज्वाइन कर पा रहे यहाँ कमेंट कर दो या फिर इंस्टाग्राम पे डी एम कर देना। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही रखते हैं। मीम रिव्यू I know इस वीडियो में नहीं डाल रहा क्योंकि ऑलरेडी I think बहुत लंबी वीडियो बन गई होगी, बट वीडियो में यहाँ तक आ गए हो, पसंद आई है सब्सक्राइब जरूर से कर लो चैनल को, फोर के के बहुत क्लोज है। और अगर ऐसी और भी वीडियोस देखना चाहते हो मेरी या किसी और क्रिएटर की, लाइक कर लो, तुम्हारी फीड पे शो होने लग जाएंगी। पुराने वाले मैचेस मिस कर दिए हैं तो उनकी एनालिसिस तुम्हें इस प्लेलिस्ट में मिल जाएगी और मैं मिल जाऊंगा तुम्हें उन्हीं किसी एक वीडियो के अंदर। तब तक के लिए।